दोस्तों नमस्कार आप देखने हैं दा बी एनवाई नियूज मैं विबेकन नज्ज पिहार में करोना पिडित की संख्या में बिर्धी धीरे धीरे हो रही है आज फिर स्वास्त विभाग के सचीव संजे कुमार ने टूइट करके जानकारी दी है कि जो 61 मरीज बिहार में करोना से थे अब वो बढ़कर हो गए 66 तीन मरीज की बिधी हो गई है बिहार में करोना पिडित की तीन में दो बेगु सराई से पाए गए हैं एक 20 साल के युबक हैं और एक 60 साल के बुजुर्ग हैं और एक 16 साल की लड़की नवादा में मिली है जो करोना पोजिटिव है मैं बताता चलू आपको कि ये तीन करोना मरीज के संपर्क में आने से पिरित्थ हुए हैं और खाना गलत नहीं होगा कि लोकडाउन का पालन अगर सही धंग से नहीं की जाएगी तो मरीजों की बिरधी धीरे-धीरे अधिक हो जाएगी जारखंड की बात अगर आप करते हैं तो जारखंड में मरीजों की संख्या बढ़कर सत्रह हो गई राची को डर्मा सहित अन जीला में करोना पिरित्थ मिले हैं पिहार में 64 की संख्या अब तक बताई जा रही है और सिवान में 29 लोग अब तक पिरित हैं नवादा में 3 भागलपूर में 7 इस तरह अन जीला में भी मरीजों की संख्या बढ़ रही है लोकडाउन के पालन को सही धंग से नहीं करने के कारण मरीजों की संख्या बढ़ सकती है और मास्क लगाना अती आविश्चक है मैं आपको बताऊं की लोग सब जी खरीदने जाते हैं तो सोसल डिस्टेंस का ख्याल नहीं करते और जान है तो जहान है ऐसा मोदी जी कहते हैं लेकिन लोगों के अंदर में यह बात आनी चाहिए की जान बचाने की यह लड़ाई है मानों को बचाने की लड़ाई है इस बिमारी का कोई लाज नहीं है और बिहार में अन्राज के अपेक्षा मरीज की संख्या कम है अगर हम लोकडाउन का पालन नहीं करते हैं तो मरीजों की संख्या बढ़ जाएगी और बिहार के अंदर में चिकित्सा बेवस्था का जो लचर बेवस्था है अगर बिहार में मरीजों की संख्या बढ़ेगी तो सही धंग से इलाज नहीं हो पाएगा चुकि बिहार में 15 साल सासन करने वाले नितीश कुमार ने स्वास्त बेवस्था पर किसी प्रकार का द्यान नहीं दिया ना डॉक्टर की वहाली हुई ना नर्सिस की वहाली हुई ना स्वास्त केंद्र बनाए गए ना बड़े बड़े अस्पताल बनाए गए नीजी अस्पताल बाले को फलने फूलने का मौका दिया गिया आज बिहार में अगर करोना पिडित की संख्या बढ़ जाएगी तो सरकार को समालना मुश्किल हो जाएगा पंदरे साल के सासन काल में अगर सबसे ज़्यादा नुकसान बिहार को हुआ है तो स्वास्त बेवस्था पर नुकसान हुआ और सिक्षा बेवस्था चर्मडा गई इसलिए दोस्तों मेरा अपील है कि आप घड़ों में रहें लोक डाउन का पालन करें सोशल डिस्टेंस का ख्याल रखें लोगों से दूड़ी बना कर मिले जुलें काम हो तो ही घर से निकलें मरीजों की संख्या अन राज के अपेक्षा करम है लेकिन धीरे धीरे वर रही है आपकी समझदारी आपकी सुरक्षा कर सकती है चुकि बिहार सरकार अपने हर मुकाम पर फेल कर चुकी है मरीज बढ़ना मतलब बिहार में चमकी बुखार में जीस तरह लाइन लग गई थी बच्चों की मुझफ़डपुर में उससे भी बद से बत्तर इस्तिती बिहार की हो जाएगी इसलिए दोस्तों सोसल डिस्टेंस बनाए रखें मास्क अबस पहने, हाथ अबस धोएं और सरकार के नियमों का पालन करें मेरे वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, सेर करें, कॉमेंट करें, सब्सक्राइब करें थोड़ा मैं आपको सोसल डिस्टेंस की दजी उड़ाती हुई फोटो भी दिखा रहा हूँ जो आप आगे देखेंगे करें आपको सोस्प्स् Commod कि यह भागन का जरस्में कि अचया का जर्सरों झाथ कि यह ठाँ कि processes कring